Welcome friend, आज हम देख पा रहे हैं properties and uses of rubber, timber जिसको हम वुड भी कहेंगे, या इंसुलेटिंग मटेरियल, अदर मटेरियल जो हमारे इंसुलेटिंग के काम में आते हैं, जो इलेक्ट्रिकल में, वो उसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे, जिसको हम रबर, लकड़ी और इंसुलेटिंग सामग्री के हम आज हम गुण और उपयोग क्या होते हैं ये पूरी जानकारी हम यहाँ पे लेने वाले हैं। तो let's start beginning. Rubber. Rubber is a elastic material, यानी एक एक लचीला सामग्री है जिसको तीन जगह पे क्लासीफाई किया गया। इसको एक Natural rubber करके, एक hard rubber and other is synthetic rubber. And natural rubber यानी प्राकृतिक रबर होती है, एक कठोर रबर होता है Hard rubber को, और सिंथेटिक रबर जिसको हम कहेंगे। तो हम जानकारी लेंगे रबर के बारे में। तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे Natural rubber, जिसको हम प्राकृतिक रबर भी कहते हैं। It's obtained from secretion of plant, is obtained on heating before sticky at thirty degree centigrade and hardness of at about five degree centigrade. Sulfur is added to rubber and the mixture is heated. This process is called vulcanization. By this process, strong, harder and more rigid rubber is obtained. Rubber moisture repelled and the process is good electrical property. Mean क्या होता है आपको मैं थोड़ा हिंदी में इसको एक्सप्लेन करूंगा। यह पौधों से स्राव से प्राप्त होती है। पहली बात तो यहाँ पे जो लिक्विड हमें प्राप्त होता है, जैसे कि आप यहाँ पे आप फिगर में देख रहे हैं, एक पा रहे हैं, आपका सामने एक छोटा सा एक मैंने फिगर दिखाया है जिसमें एक पेड़ से आपको एक एक लिक्विड के लिए इसमें हम इकट्ठा करते हैं, जिसे उसको कहते हैं यह पौधों के एक स्राव से प्राप्त होती है। यह गर्म करने पर नरम हो जाता है, ध्यान में रखिए। ये तो एक लिक्विड फॉर्म में, लेकिन इसको हम गर्म करेंगे तब ये नरम हो जाते हैं और ये थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे ये क्या हो जाएगा, चिपचिपा हो जाता है। और अगर लग, लगभग इसको पाँच परसेंट डिग्री और बढ़ा दिया जाए तो ये कठोर भी हो जाएगा उस वक्त, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं, थोड़ा सल्फर को हम क्या करेंगे, इसमें मिलाया जाता है और इसको सल्फर को मिलाने के बाद इसको जो मिश्रण बनेगा उसके बाद इसको क्या किया जाएगा, गर्म किया जाएगा। और इस जो प्रक्रिया टोटल बनी होती है इसको इसको हम क्या कहते हैं, वल्कनाइजेशन प्रोसेस कहते हैं। जिसको इसको हम क्या कहते हैं, वल्कनाइजेशन प्रोसेस कहते हैं। इस प्रक्रिया द्वारा क्या होता है, मजबूत और सख्त और अधिक कठोर रबर इससे हमें प्राप्त मिल होता है। इसके अलावा यह तापमान के परिवर्तन के प्रति ये क्या हो जाए, बहुत ही सेंसिटिव हो जाए भी हो जाता है, जिसको हम संवेदनशील भी हो बोलते हैं। और कार्बोनाइट विलय की में इसमें घुलता नहीं, पहली बात तो।
इसमें कुछ डिसएडवांटेज भी इसके हैं। तो एक डिसएडवांटेज में बात करेंगे, इसमें क्या क्या डिसएडवांटेज है। पहली है low resistance to petroleum oil, यानी ये क्या होता है, पेट्रोलियम जो तेल वगैरह होता है इसका ये क्या होता है, कम प्रतिरोध करता है, जिसमें इसमें झरने जो लीकेज की ज़्यादा चांस रहता है। नंबर टू है इसमें cannot be expose to sunlight, यानी सूरज की रोशनी में इसे संपर्क में नहीं ला सकते इसको। अब क्यों, वो भी मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा इसमें। Cannot be use high voltage insulation, यानी इसको हम उच्च वोल्टेज इंसुलेशन के लिए भी इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। ओके, नेक्स्ट है लो ऑपरेटिंग टेम्परेचर। इसके लिए क्या होना चाहिए, लो ऑपरेटिंग टेम्परेचर है ये। क्यों, as the become the brittle and develop cracks at the temperature at sixty degree. अब ये है अहम मुद्दा है इसमें। इसमें क्या होता है, कम परिचालक का एक तापमान में, कम तापमान पे ही परिचालक हो जाता है, क्योंकि ये ये ब्रिटल हो जाने, भरपूर हो जाता है ये। और सिक्सटी डिग्री टेम्परेचर में जो टेम्परेचर अगर इसका हो जाता है तो जैसे मैं पहले बताया इसका हाई वो सूरज की रोशनी में भी इसको नहीं ला सकते, और इसका सिक्सटी डिग्री टेम्परेचर अगर हो गया तो इसमें क्या हो जाता है, एक दरारें आ जाती है इसमें। इसमें क्या हो जाता है, इसमें क्रैक्स आ जाते हैं, दरारें विकसित हो जाती है, इसलिए उस वक्त काम नहीं करता है। Okay, sulphur is rubber react with copper, hence copper wired are to be tinned. जैसे कि पहले बताया, हम जो वल्कनाइजेशन प्रोसेस कर रहे थे उस वक्त इसमें सल्फर ऐड किया गया था। तांबे के साथ रबर की प्रक्रिया में सल्फर होता है, इसलिए तांबे के तारों में रबर के लिए लिपित किया जाता है। तो ये हो गया हमारा रबर। और रबर में आपको बताया कि Natural rubber यानी जो प्राकृतिक रबर क्या होती है और उसके फायदे और नुकसान भी यहाँ पे हमको एक्सप्लेन किया है। उसके बाद में उसको हमको एक मॉडिफाई किया है कि Hard rubber पे। तो Hard rubber क्या होती है इसके बारे में हम ये सभी उसकी जानकारी लेंगे। तो Hard rubber उसका मैं उसके फिगर भी दिखा, उसका एग्जाम्पल क्या होता है करके बाजू में। तो by increasing the sulphur content and prolong vulcanization, a rigid rubber product called hard rubber ebonite is obtained. It possess good electrical and mechanical property होती है। यानी सल्फर सामग्री और लंबे समय तक इसको वल्कनाइजेशन वो बढ़ा के किया जाता है इसको। इसमें सल्फर तो ऐड है इसमें, लेकिन वो प्रोलॉन्गिंग क्या है ज़्यादा समय तक बढ़ाया जाता है इसके। कठोर रबर उत्पादन के लिए जिसे हम क्या है Hard rubber कहते हैं, या इसको Ebonite भी कहा जा सकता है। Hard rubber को हम Ebonite भी आप कह सकते हैं इसको।
यह अच्छा क्या है विद्युत के लिए, और जो इसको इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल इसमें क्या अच्छे प्रॉपर्टी हो जाती है इसमें जो हमारे काम में आती है। और इसका यूजेज भी कहाँ हो रहा है इसमें, it's use for battery container. आप एग्जांपल में देख रहे हैं, मैं बैटरी कंटेनर दिखाया यहाँ पे कि इसका जो कंटेनर होता है उसके बनाने के लिए इसका बेस्ट इस्तेमाल होता है। पैनल बोर्ड बनाने के लिए, बुशिंग, इबोनाइट्स Ebonite ट्यूब्स हो गए लिए एक्सेट्रा, इसका बनाने के लिए अच्छा इसका इस्तेमाल होता है। अभी नेक्स्ट बात करेंगे हम इसमें synthetic rubber. Okay, this is similar to natural rubber and obtain from thermoplastic vinyl high polymer. Importance important synthetic rubbers are, कुछ नीचे भी उसकी इंपॉर्टेंस दिए हैं। तो हम क्या सिंथेटिक रबर क्या होता है मैं आपको थोड़ा बता दूं। ये प्राकृतिक रबर के समान ही है और इसे सिंथेटिक रबर जो थर्मोप्लास्टिक जो विजाइनल उच्च पॉलीमर के साथ इसको हम के साथ में इसको क्या है हम इसको प्राप्त कर सकते हैं। इसमें कुछ सिंथेटिक रबर के कुछ कुछ इसको डिवाइडेशन किया है, जैसे कि कुछ नीचे दिया है nitrate butadiene rubber, butyl rubber, Hypalon rubber, neoprene rubber और सिलिकॉन रबर। इसको पांच कैरेट में इसमें इसको इसको डिवाइडेशन किया गया है। तो मैं थोड़ा इसको मैं डिटेल्स में जाऊंगा क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप जब भी ये वीडियो आप कोई भी देखे तो उसको पूरी जानकारी मिले, इसलिए मैं थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है, लेकिन फिर भी मैं आपके लिए पूरा एक्सप्लेन करूंगा इसमें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें इनके सीरियल नंबर, जो नाम बताया मैंने आपको जो है उनकी प्रॉपर्टी क्या होती है, उनका इस्तेमाल कहाँ पे हो रहा है। तो मैंने आपको सीरियल नंबर दिखाया, एक नेम दिखाया है जो कौन सी प्रॉपर्टी है सिंथेटिक रबर के और उनकी प्रॉपर्टी क्या है। सबसे पहले हम बात करें नाइट्रेट ब्यूटाडीन रबर की। ये क्या होता है, गुड रेजिलेंस होता है, इसकी प्रॉपर्टी होती है, वियर रेजिस्टेंस होता है, flexible at low temperature, resistance to agents, oxidation, low tensile strain, high temperature conductivity and low hygroscopicity होता है। यानी इसमें क्या हो जाता है, लचीलापन भी है, घिसाव का प्रतिरोध करता है और ये कम तापमान पर लचीलापन का ये काम करता है। ठीक है, ये इसमें कम तन्यता होती है और उच्च तापमान पर ये चालकता को काम कर सकता है। कम हाइड्रेट उसको भी होता है इसमें हाइग्रोस्कोपिक। और इसका काम कहाँ पे होता है, जो ये पूरी प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी का इस्तेमाल क्या होता है, ऑटोमोबाइल जो आप टायर होता है उसका इनर ट्यूब, आपने कोई भी टायर वगैरह देखा होगा, उसको अगर ट्यूब ट्यूब भी देखा होगा आपका, तो उसके अंदर ये वाले जो नाइट्रेट बुटाडिन रबर होता है ये उनका इस्तेमाल होता है। नॉर्मली आपने रबर सभी को पता है, लेकिन प्रॉपरली कौन सा रबर कहाँ पे इस्तेमाल होता है ये आपको पता नहीं होगा। इसलिए मैं हमारा उद्देश्य यही है कि आपको प्रॉपरली कौन सा रबर कहाँ पे इस्तेमाल होता है ये आपको एक्सप्लेन करने के लिए। नेक्स्ट है हमारा Butyl rubber rubber it's attack by petroleum oils, gas and alcoholic solvent. It has thermal and oxidation stability and high resistance to ozone. यानी ये पेट्रोलियम तेलों के लिए गैस और जो आ, मादक यानी जो अल्कोहलिक वगैरह हो गया है, जो सॉल्वेंट होता है कि नहीं, इसके निर्माण के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी जहाँ पे भी आपको मरम्मत आपके कहीं भी कंपनी वगैरह देखोगे या यहाँ पे इस्तेमाल होता है पेट्रोलियम ऑयल वगैरह, गैस या अल्कोहल वगैरह का, तो उसके निर्माण के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये वाले बुटाइन रबर के ही आ रहे उसमें। इसमें थर्मल और ऑक्सीजन की स्थिरता और ओजोन एक उच्च स्तरीय के उच्च प्रतिरोध के काम करती है। और इसका इस्तेमाल क्या कहाँ पे होता है? Use as insulation in hot and wet condition, use as tape in repair work. यानी मरम्मत कार्यों के लिए टेप के रूप में इसका उपयोग किया जा सकता है। गर्म और नर्म परिस्थिति में भी इसको इसको एज ए इंसुलेशन का आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी हॉट या जो कूल पोजीशन में जब हम इसको टैपिंग करेंगे उस वक्त इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसका हम ब्यूटील रबर कहते हैं। नेक्स्ट हमारा हाइपोलोन रबर, यानी resistant to deterioration when expose to sunlight and temperature up to one hundred fifty degree centigrade. यानी ये सूर्य के प्रकाश के और तापमान डेढ़ सौ तक संपर्क में आने के लिए इसको स्पेशली इसको डेढ़ सौ डिग्री तक इसको इसको प्रतिरोध कर सकता है। इसका इस्तेमाल कहाँ पे? Use in jacketing of electrical wires and cable. Specially इसका उपयोग कहाँ पे होता है? देखिए ना, electrical and wires and cable के लिए इसका ऐसे जैकेट बनाने के लिए काम करता है। बिजली के तार और केबल के लिए, जैकेट के लिए इसका यानी उसको इंसुलेशन एज समझ सकेंगे। नेक्स्ट हमारा है neoprene rubber, better resistance to against oxidation and gas diffusion, better thermal conductivity होती है and flame resistance, pure mechanical property होती है। ओके, तो इसमें क्या है, यानी उम्र बढ़ने के जैसे कि इसको बढ़ाने के लिए, जिसको ज़्यादा दिन चलने के लिए ऑक्सीजन का ऑक्सीकरण और गैस का प्रसार, इसको बेहतर टेम्परेचर कंडक्टिविटी और इसका लो प्रतिरोध जो यांत्रिक मैकेनिकल प्रॉपर्टी इसमें होती है। इसका इंसुलेशन क्या होता है? यूज इन वायर इंसुलेशन के लिए वो केबल के सेटिंग के लिए इस्तेमाल होता है। यानी तार का हम इंसुलेशन और केबल शेयरिंग के लिए इसका हम जो कवरिंग वो बनाएंगे इसके लिए इसका नेओप्रीन रबर का इस्तेमाल होता है। एंड एट the end हमारा फाइव नंबर पे है सिलिकॉन रबर।
सिलिकॉन रबर क्या होता है? हाई ऑपरेटिंग टेम्परेचर, यानी ये बहुत ही उच्च ऑपरेटिंग टेम्परेचर पे काम कर सकता है, as two hundred degree centigrade flexibility पे। मॉइस्चर एंड कोरोजन रेजिस्टेंस होता है, यानी जंग रोधक होता है इसमें। गुड इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी होती है, thermal conductivity, it's a good inductor insulator होता है, यानी ये उच्च परिचालन के लिए दो सौ डिग्री ये लचीलापन काम कर सकता है। नमी और संशा जो संक्षारण होता है इसका प्रतिरोध की ऑक्सीजन के साथ प्रतिरोध करने की क्षमता अच्छी होती है। ओजोन के लिए, आर्किंग के लिए अच्छा इंसुलेशन भी के गुण भी होता है इसमें। इसका इस्तेमाल क्या होता है? Insulation for power cable and control wire के लिए के लिए होता है, यानी जो जितने भी पावर केबल्स हो गए एंड कंट्रोलिंग वायर्स ऑफ, चाहे वो ब्लास्ट फर्नेस के लिए हो गया, ओवन्स के लिए, स्टील माइल्स या न्यूक्लियर पावर प्लांट, ये हाई पावर फ्रीक्वेंसी जो होती है, हाई फ्रीक्वेंसी जनरेशन के लिए या बॉयलर, एयरपोर्ट लाइटिंग क्रेन के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो आपने अभी तक ये रबर के मैंने जो सिंथेटिक आपको रबर बताया उसके कुछ अलग अलग टाइप्स बताया था, उनमें आपको मैंने पूरा डिटेल्स बताया है यहाँ पे। I hope ये आपको जो रबर्स के क्वान्टिटी टाइप्स बताया और ये पूरा डिटेल्स में आपको अच्छे लगा होगा डेफिनेटली। सॉरी ये थोड़ा लंबा हो गया है। तो नेक्स्ट बात करेंगे अभी हम timber की। Timber यानी timber is mean सामा, इसको क्या बोलते हैं हम, इसको एक लकड़ी बोलेंगे, जो इमारती के जो लकड़ी के लिए जो इस्तेमाल में आते हैं उसको कहेंगे हैं timber. Timber should have following property, यानी कुछ उसकी कुछ प्रॉपर्टी होना चाहिए। कौन कौन सी प्रॉपर्टी होनी चाहिए? तो वो स्ट्रेट Fibres होना चाहिए, सिल्की लस्टर when plane होता है, यूनिफॉर्म कलर में होता है, रेगुलर एंगुलर रिंग होती है जैसे कि आप देख पा रहे हैं एक फिगर में। हैवीनेस होता है उसमें, firm adhesive of fibres and compact modular range, sweet smell होता है, थोड़ा अच्छी सुगंध आती है इसमें। It should be free and loose from dead knot and shaked. The surface should not clog the teeth of the saw on the cutting but should be remained bright. It's mean सीधा सीधा मैं बता रहा हूँ इसकी क्या प्रॉपर्टी हो रही है आपको हिंदी में। ये तो सीधे तंतु होना चाहिए, चिकनाई करके ये रेशमी चमकदार होती है, एक समान का रंग होता है इसमें, ये निर्मित वार्षिक वलय होता है, जैसे कि आप रिंग देखते हो दिख पा रहे हो ऐसे हर साल का एक एक रिंग ऐसा डेवलपमेंट होता है इसमें। ये हेवी होता है, भारीपन होता है, इसकी अच्छी मोशन होती है, यह ढीले या मोट गांठों या दरारों में मुक्त होना चाहिए। ये कुछ उसके एक मैं आपको timber के मैंने बताया है इसमें, उसको क्लासीफाई कर भी किया जाता है timber को एक्चुअली। तो एक्चुअली एक ही टाइप के वुड नहीं है, timber नहीं होते, उसको दो टाइप में इसको क्लासीफाई किया गया है। नंबर वन है इसका softwood और नंबर नेक्स्ट वो है hardwood, ऐसे दो जगह पे इसको क्लासीफाई किया गया है। तो एक softwood इस मीन नरम लकड़ी होती है और hardwood मीन्स मीन कठोर लकड़ी होती है। <coughs> तब हम बात करेंगे इसमें सॉफ्ट timber, it's mean नरम लकड़ी। तो नरम लकड़ी के यानी इसमें कहाँ पे होता है इस्तेमाल ये और इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है ये भी आपको हम बताएंगे अभी। Usually all tree with needles leave of soften softwood and those are those with broad leaves of hardwood. यानी कि सामान्य तौर पर नरम लकड़ी की जो लकड़ी हमें कहाँ से प्राप्त होती है, जिसके पत्ते सुई के आकार के होते हैं, इसमें बारीक वाले, और चौड़ी पत्ते जहाँ पे होते हैं जिस पेड़ के, उसकी जो लकड़ी मिलती है वो हमें होती है hardwood कहते हैं जिसको। यहाँ से थी जिसको पतली पत्ती रहती है उसको softwood, और जिसके जाड़े पत्ते मिले दिखेंगे आपको वो हो गया hardwood में इसका इस्तेमाल में एक रहती जाती है। The wood the wood contain resin and ter turpentines, लकड़ी में रेजिन और तारपीन होते हैं। Fibres are straight, इसके जो तंतु होते हैं, तंतु जो होते हैं इसको सीधे होते हैं। The wood fragrance smell, उसको अच्छी खुशबू आती है, इसको सुगंधित स्मेल होती है इसमें। Texture is soft and regular होते हैं। इसकी बनावट कैसी होती है, इसके नरम और नियमित होती है। Tough of resist tensile strain, यानी तन्यता, इसका तनाव जो होता है प्रतिरोध की अच्छे काम करती है इसमें। Weak across the fibrous, weak होता है इसमें। Annual ring are distinct, have one side soft porous. वार्षिक वलय होता है, यानी जैसे मैं रिंग बताया एक तरफ से। The general colours of wood pale, tan और light such as pine spruce, fir, ash, कैल, डेकोर एक्सेट्रा। यानी इसमें लकड़ी का सामान्य रंग टाइप के एक पीला टाइप का होता है जैसे कि बताया गया है। कलाईदार या हल्का भी हो सकता है, जैसे कि इसका फाइन, ऐश, केल, देवदार आदि ऐसे इसके उसके नाम भी है। इसके यूजेस एंड कहाँ पे होता है और timber के, softwood timber के मैं आपको बता रहा हूँ। बिकम ऑफ चीपनेस, ये बहुत यानी ये सब सस्ते होता है, ये क्वालिटी भी उसकी थोड़ी सस्ती है। It's use for low grade furniture के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, चाहे वो डुअर्स हो गया, विंडो हो गया और चीप टाइप्स का हाउस बनाने के लिए इनका इस्तेमाल हुआ जाता है। इसका यूज एज ए फ्यूल भी, यानी जो ईंधन के लिए भी इस्तेमाल होता है। Some timbers are use basket and mat making. और कुछ का इसका जो प्रॉपर्टी होती है, इसका जो बनाने का तरीका होता है, ईंधन के लिए भी इस्तेमाल होता है। इसका टोकरी और चटाई भी इसकी बनाई जाती है। नेक्स्ट है अभी हमारा hardwood timber, यानी इसको हम क्या कहेंगे, कठोर लकड़ी। तो क्या होता है hardwood timber, इसको कुछ प्रॉपर्टी है। The wood generally contain large percentage of acid, यानी एक सामान्य तौर पर अम्ल की मात्रा अधिक होती है, ध्यान में रखिए। इसमें क्या होता है, एसिड की मात्रा थोड़ी ज़्यादा होती है। It's a brightly colour, यानी चमकीला कलर का होता है। इसमें annual rings are not distinct, यानी जो सामान्य जो वार्षिक जो वलय वाले अलग अलग रिंग नहीं होते इसमें, ये हार्ड होते हैं, इसमें कलर की वजह से इसे छुप जाते हैं इसमें। It's a difficult and hard to work with, यानी ये थोड़ा हार्ड होता है इसलिए यहाँ पे काम करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। Fibres are overlaps, यानी ये इसका कत, ये जो Fibres होते हैं इसको व्यापक होते हैं, एक, एक, एक मिक्स लिप्त लिप्त होते हैं। The general colours dark होता है, dark brown such as oak हो सकता है, वॉलनट हो, टीक हो सकता है, महागाउन होते हैं, शीशम होता है, बालूम, साल एक्सेट्रा। यानी सामान्य तौर पर इसका जो रंग है ये रंग गहरा भूरा भी होता है, जैसे कि ओक का होता है, अखरोट हो सकता है, टी हो टिक हो सकता है, मोहगनी हो सकता है, शीशम हो सकता है, बबूल, साल इत्यादि इसके एक जो टाइप्स है। और इसका इस्तेमाल क्या होता है, uses of uses hard timber के इसका इस्तेमाल होता है use for high quality furniture such as chair बनाने के लिए, टेबल, सोफाज, दीवान्स, बेड्स, यानी जो उच्च क्वालिटी के बना जो इसका हम फर्नीचर वगैरह बनाते हैं उसमें इसका काम में आने वाला है इसका इस्तेमाल। Use for doors, window frames, high quality house and they can take good polish and painting finish, यानी उच्च गुणवत्ता वाला घर बनाने के लिए चाहे दरवाजे, खिड़की या फ्रेम हो गए, क्योंकि इसकी अच्छी क्वालिटी और पॉलिश और पेंटिंग कर इससे किया जा सकता है। और नेक्स्ट यूज फॉर मैन्युफैक्चरिंग कत्था, और इसका इस्तेमाल कत्था बनाने के लिए भी किया जाता है। तो I hope आज आपने यहाँ पे timber पढ़े हैं, timber में आपको बहुत टाइप्स भी बताया है, जैसे कि मैंने rubber में बताया है, आपको ये पसंद आया होगा। नेक्स्ट हमारा कंटेंट है अभी insulating material, यानी रोधक सामग्री। अब रोधक सामग्री में क्या क्या हो सकता है, बहुत सी यहाँ पे टाइप्स हैं। तो इसमें आप एग्जांपल में देख सकते हैं, जैसे वुड वुड लगाया, वुड लगाने के बाद आपको लाइट जल नहीं रहा वगैरह, या उसके कुछ देखेंगे क्या होता है insulating material. These are material which offer very high resistance to flow current and make current flow very negligible and nil, यानी ऐसी सामग्री जो करंट के प्रवाह के लिए विद्युत बहुत प्रवाह के लिए बहुत अधिक प्रतिरोध प्रदान करती है और प्रभाव को प्रवाह जो होता है इसको बहुत नगण्य और शून्य बना देती है, इसी यानी प्रभाव प्रवाह होता ही नहीं, करंट फ्लो नहीं होना है। They are material have very high resistance, और इसका जो रेजिस्टेंस होता है बहुत हाईली होता है। Usually of many mega ohms, one mega ohms is equal to one one nought six mega ohm लिखा है, मेगा नहीं है, आर सेंटीमीटर क्यूबिक है मेरे ये इसका properties. The insulator should also possess high dielectric strength होती है। This means that the insulating material should not break down and puncture even application on high voltage of high electrical pressure to the given thickness. यानी क्या होता है इसमें, इसका मतलब यह हो गया है कि इंसुलेटिंग सामग्री किसी दिए गए मोटाई के लिए उपलब्ध उच्च हाई वोल्टेज भी इसमें पास किया जाता है, तो वो फिर भी उसमें से ये टूटे ना और इसमें कोई ब्रेक ना हो और इसको पास ना कर सके। तो हम इसके कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे। प्रॉपर्टी ऑफ इंसुलेटर क्या होना चाहिए, इसमें कुछ प्रॉपर्टी है इसमें, तो इसमें डिफाइन कर दिया है। इसकी एक हाई स्पेसिफिक रेजिस्टेंस होना चाहिए, इसमें उच्च विशिष्ट प्रतिरोध का होना चाहिए, चाहे मेगा ओम्स में हो गया या क्यूबिक सेंटीमीटर में भी इसका हो सकता है। To reduce the leakage of current in negligible है, यानी इसको जो जो रिसाव है एकदम नगण्य किया जा सकता है। Good dielectric strength, it's mean that high voltage और ब्रेक डाउन वोल्टेज, अगर इसको अगर हो, जब भी, भी कभी हो जाता है ब्रेक डाउन में तो डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होना चाहिए। इसमें अच्छी परावर्तिक यानी कि ब्रेक डाउन वाली इसके वृत्ति होनी चाहिए। तो नेक्स्ट है हमारा गुड मैकेनिकल स्ट्रेंथ होनी चाहिए, यानी इसकी जो यांत्रिक क्षमता है वो अच्छी होनी चाहिए इन टेंसाइल और कॉम्प्रेशन के सिचुएशन में, तनाव और संपीड़न में आना चाहिए। This insulation property should not change much with the rise in temperature. अगर इसका टेम्परेचर बढ़ा दिया जाता है, that is when electrical machines are load, जब लोड भी के साथ में रहता है तब भी light deterioration rise in temperature, यानी तापमान में वृद्धि के साथ अगर इसका थोड़ा भी क्षय जो होता है या बदलाव में जब विद्युत मशीन का लोड लिया जाता है तभी इसको कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है। और नेक्स्ट लास्ट है नो एब्जॉर्प्शन ऑफ मॉइस्चर, यानी नमी के बिना अवशोषण नहीं करना चाहिए। When expose damp atmospheric condition के साथ में इसका नहीं होना चाहिए। स्टील में नमी के साथ थोड़ी मात्रा में अवशोषण के साथ काफ़ी कम होती है इसमें। ये टोटल इसकी प्रॉपर्टी होनी चाहिए इंसुलेशन मटेरियल में, ठीक है। तो इंसुलेशन मटेरियल में काफ़ी कुछ टाइप्स है, तो मैं थोड़ा एक जाते जाते आपको एक हिंट में तो दो रुपये बता रहा हूँ, तो ध्यान दीजिए।
प्रॉपर्टी एंड इंसुलेशन, कुछ नाम बताऊंगा एक साइड में जिसे इंसुलेटर का नाम उनका और इलेक्ट्रिक सेक्टर में इसका क्षेत्र में इस्तेमाल कहाँ पे होता है ये आपको बताऊंगा। नंबर वन पे है हमारा Mica है, जिसको एंड एलिमेंट, जिसका Mica का इस्तेमाल क्या होता है इन एलिमेंट और वाइंडिंग, जहाँ की इसका स्लॉटिंग जो होता है वाइंडिंग के लिए उसका इस्तेमाल होता है इंसुलेशन। यानी वाइंडिंग जब करते हैं ना उसको जो स्लॉट बने होते हैं उसका, तो उसमें जो Mica होता है यानी अभ्रक, वहाँ पे इसका इस्तेमाल होता है। नंबर टू पे है rubber, जैसे कि मैंने अभी बताया इंसुलेशन इन वायर के लिए इस्तेमाल होता है, तारों में इसका इंसुलेशन का इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट है हमारा Dry cotton, यानी जिसको हम सूती कपास भी कहते हैं, जिसका वाइंडिंग में हम इसका इस्तेमाल करते हैं बनाने में। फिर है Varnish, इसका भी हम जो Varnish होता है इसको जो केबल्स होता है हमारा वायर होता है वाइंडिंग के लिए, उसको केबल में इसको इंसुलेशन किया जाता है Varnish से। नेक्स्ट है हमारा Abestos, जैसे कि बताया मैंने में, in this bottom of iron and kettles, यानी जो केतली होती है या हमारी प्रेस वगैरह होती है, इसका जो तलवा होता है उसमें उसमें इसका Abestos का इस्तेमाल होता है। आपने आपने देखा ही होगा वहाँ पे एक ऐसा चमकी चमकीला होता है, वो वाली वो चीज़ है। नेक्स्ट नंबर है गुट्टा पर्चा, जिसका हम सबमरीन केबल बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। क्या बोलते हैं, गट्टा पर्चा होता है, जो पनडुब्बी के केबल जो होते हैं ना, तो उसके लिए ये काम में आता है, क्योंकि वहाँ पे वो ऑलरेडी जब वो इलेक्ट्रिकल काम करती है और वो ऑलरेडी पानी में है, तो आप सोच सकते हो वहाँ पे उसका इंसुलेशन कैसा होना चाहिए, वह उसको इसका गुट्टा पर्चा का इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट है हमारा Porcelain, जिसको हम चीनी मिट्टी भी कहते हैं, जिसका ओवरहेड वायर लाइंस इंसुलेटर के काम आता है। जैसे कि आपने केबल हो गए ऊपर से जाते हैं देखे होंगे आपने, चीनी मिट्टी के बने होते गए होते हैं, उसमें जो वहाँ पे लगे होते हैं उसमें इस्तेमाल होता है ओवरहेड वायर हेड की लाइन के लिए, इंसुलेशन के लिए। और कुछ है होते हैं Glass, जिसको कांच भी बोलते हैं, इसका भी इस्तेमाल उस ओवरहेड लाइन इंसुलेटर के लिए किया जाता है। फिर है वुड ड्राई, तो अभी हमने बात किए थे wood dry cross arm और आइन ओवरहेड लाइंस के लिए, यानी सूखी लकड़ी, जैसे कि वो ओवरहेड जो लाइंस के लिए कैंची बनाने के लिए इसका भी इस्तेमाल हो सकता है। फिर है Plastic, सब Plastic पता है सभी को, एक इंसुलेटर है इलेक्ट्रिसिटी का, जिसका इस्तेमाल वायर इंसुलेशन के बनाने के लिए या स्विच बोर्ड के जो स्विचेस बनाने के लिए जो बटन वगैरह होते हैं बोर्ड वगैरह के, वो इसी के बने होते हैं Plastic के। नेक्स्ट कंटेंट है मैं इंसुलेटर और इसके इस्तेमाल में Ebonite. Ebonite का एक आ, बॉबिन्स ऑफ ट्रांसफार्मर, जो ट्रांसफार्मर आप देखे होंगे उसके जो ऊपर बॉबिन्स होते हैं उसके बनाने के लिए Ebonite का इस्तेमाल होता है, इंसुलेटर काम करता है ये भी। फिर है Fibres, इसका इस्तेमाल bobbins making and winding insulation, इसका भी इस्तेमाल जो बॉबिन्स बनाने के लिए और वाइंडिंग के जो इंसुलेशन बनाते हैं ना, इसको वाइंडिंग में को लपेटे उसको एक दूसरे से कंडक्ट नहीं होना चाहिए करके इंसुलेशन का फाइबर उसका इस्तेमाल होता है। फिर है Empire cloth, जिसका घुमावदार इंसुलेशन के लिए बनाया जाता है। फिर है लेथ्रॉट पेपर, जिसका इस्तेमाल वाइंडिंग के लिए इस्तेमाल होता है। फिर है Millimax paper, इसका इस्तेमाल भी वाइंडिंग के इंसुलेशन बनाने के लिए होने वाला है। फिर P V C है, P V C अब सभी को आप वाजिब है, जिसको वायर का इंसुलेशन में आप इस्तेमाल होती है देखते हैं जनरल लाइफ में भी। फिर है Bakelite, Bakelite भी ये प्रचलित है। Bakelite के Bakelite स्विचेस आदि इसके बनाने के काम आता है, आपने देखे होंगे ये Bakelite के स्विच वगैरह के नाम भी सुना होंगे। फिर है हमारा शेलैक, जिसको हम चमड़ा भी कहते हैं, इसका भी इस्तेमाल स्विचेस आदि इसके बनाने के इंसुलेशन बनाने के लिए काम आता है। फिर आती है Slate, जो पैनल बोर्ड बनाने में काम आता है। और एट the and ये हमारा Paraffin wax है, जो सीलिंग के लिए सील करना यानी मुद्रण करना, इसको करने के लिए हमारा स्थान में आता है। तो मैंने आज आपको टोटली मैं इंसुलेशन मटेरियल बताया है, rubber बताया है एंड वुड्स इसमें timber भी बताया है और उसको टोटली टाइप्स में बताया। I hope ये कंटेंट आपको थोड़ा बोरिंग लगा होगा क्योंकि काफ़ी लंबा खींच गया है, लेकिन मैं, मैं डेफिनेट से कह सकता हूँ कि आपको इसको पूरा मटेरियल आपको और अच्छे तरह से पूरा मैंने यहाँ पे कंटेंट क्लियर किया है। I hope आपको ये वीडियो बिल्कुल अच्छा लगा होगा। डेफिनेटली लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, जो हमारे और अदर जो स्टूडेंट्स हैं या अपने आपके फ्रेंड्स लोग हैं उनके लिए काफ़ी उपयुक्त होता है। And thank you, thank you for watching.